Hello everyone, welcome you all to Adda twenty four seven class ninth and ten channel. I am Saurabh Sharma और आज के सेशन में हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर थर्टीन यानी कि surface area and volume. और surface area and volume के अंदर हमें क्या करना है कि सर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो सॉलिड्स होते हैं, जैसे होता है आपका cube, cuboid, cylinder, cone and then sphere, इनके इन सभी सॉलिड्स के हमें surface area and volume calculate करना सीखना है। तो आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं surface area of cube and cuboids, इसके पे चलिए तो शुरुआत करते हैं अपने आज के सेशन की। तो सबसे पहले समझते हैं कि आखिर क्यूबॉइड होता क्या है। कि सर हम हमारे जहां पे भी आप अगर अभी स्टडी कर रहे हो, आप जहां पे भी बैठ के ये सेशन देख रहे हो, तो वहां पे आप किसी ना किसी हॉल के अंदर बैठे होगे या किसी ना किसी रूम के अंदर बैठे हुए होगे। तो वो रूम को जरा देखो, गौर से देखो जरा, वो रूम आपको कैसे शेप के अंदर दिख रहा होगा। वो रूम आपको एक क्यूबॉइड के शेप में दिख रहा होगा। कि सर इसके अगर आप सभी फेसेस को देखो कि आपके साइड वॉल्स जो है वो कैसे शेप के अंदर है, सर एक रेक्टेंगल के शेप में। आपका जो ग्राउंड है, ग्राउंड फ्लोर जो है वो कैसा है, एक रेक्टेंगल के शेप में। ऊपर जो सीलिंग है वो कैसी है, वो भी एक रेक्टेंगल के शेप में है। तो एक क्यूबॉइड कैसा होता है कि सर कुछ इस तरह के शेप का होता है, जैसा कि अभी आपको अपना रूम या हॉल दिख रहा होगा, जिसके ऑल फेसेस जो होते हैं वो एक रेक्टेंगल के शेप में होते हैं। और इसमें तीन डायमेंशन होती है, कौन कौन सी कि सर एक तो होती है सबसे पहले लेंथ, then breadth और फिर होती है इसकी हाइट। अब हम अगर बात करें इसके surface area की, सर सबसे पहले तो हमने ये क्लियर किया, हमारे दिमाग में ये पिक्चर तो बन गई कि एक क्यूबॉइड आखिर होता क्या है। अब हम बात करते हैं कि सर इसके surface area की। तो surface area क्या होता है, एक डेफिनेशन अगर मैं सिंपल सी ये बोलूं आपको कि कहीं पे भी किसी भी सॉलिड का अगर आप surface area की बात करते हो तो सीधा सा है कि सर जो भी सॉलिड का जो भी पोर्शन मैं टच कर सकता हूं ना, जिस पोर्शन को भी आप टच कर सकते हो, जैसे अभी आप जिस हॉल में बैठे हुए हो तो आप उस हॉल के जिस पोर्शन को भी टच कर सकते हो, जैसे आप उसके साइड वॉल्स को टच कर सकते हो, आप उसके फ्लोर को टच कर सकते हो, आप उसकी सीलिंग को टच कर सकते हो, तो जिस पोर्शन को भी आप टच कर सकते हो उन सभी पार्ट का अगर एरिया अगर एरिया इंक्लूड कर दिया जाए तो क्या बनेगा सर, जो भी सॉलिड है उसका एरिया आ जाएगा, उसका surface area आ जाएगा। तो अब surface area में यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये क्यूबॉइड जो है इसके ऑल फेसेस कैसी होती है, रेक्टेंगुलर होती है। तो यहाँ पे अगर हम इसके बैकग्राउंड को भी जरा देखें ध्यान से, देखो जरा कि सर इसके बैकग्राउंड को भी जरा ध्यान से देख लिया जाए, ठीक है। तो ये पीछे वाला पोर्शन है इसका, जो फ्रंट बैक बैकवर्ड पार्ट है जो हमें दिख नहीं रहा है। तो अगर इसकी लेंथ एल है, ब्रेड्थ बी है, तो आप इसके फ्लोर, जो आपका फ्लोर है उस फ्लोर का एरिया आप क्या बोलोगे सर, एल इंटू बी। क्या सेम वही डायमेंशन लेंथ और ब्रेड्थ क्या सीलिंग की भी है कि सर वही लेंथ वही ब्रेड्थ तो सीलिंग वाले पोर्शन की भी है, तो उसका एरिया भी क्या होगा sir, L into B, L into B. अच्छा, जो साइड वॉल्स है उसमें से ये वाली जो साइड वॉल है इसकी डायमेंशंस देखो, ब्रेड्थ और हाइट, तो इसका एरिया क्या बोलोगे सर? एक रेक्टेंगल का area length in length into breadth होता है, तो इसकी लेंथ यहाँ बी और हाइट इसकी एच है, तो यहाँ बोला जाएगा सर बी एच। सेम इसी के ऑपोजिट ये वाला पोर्शन है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा सर बी एच। अगर मैं आपसे फ्रंट वाले पार्ट की बात करूं कि सर ये फ्रंट वाला पार्ट जिसकी लेंथ है एल, हाइट है इसमें एच, तो इसका एरिया क्या बोलोगे सर एल इंटू एच। ऐसे ही जो बैकवर्ड वाला पोर्शन है उसका एरिया आप क्या बोलोगे सर, उसका भी एल इंटू एच। तो अगर इन सभी पोर्शंस के एरिया को मैं इंक्लूड करके इन सभी को ऐड कर दिया जाए तो क्या बनेगा सर, इसका टोटल surface area, वो क्या कहलाएगा इसका टोटल surface area. तो अगर टोटल surface area का फॉर्मूला लिखा जाए तो एक क्यूबॉइड का टोटल surface area होता है टू ब्रैकेट में L into B plus B into H plus H into L, ठीक है। अच्छा, इसी तरह से बात होती है इसके कर्व surface area की। तो कर्व surface area क्या होता है? किसी भी सॉलिड का अगर हम कर्व surface area देखें तो कर्व surface area की डेफिनेशन सबसे पहले समझ लो कि अगर कोई भी सॉलिड है, अगर उसके टॉप और बॉटम पार्ट का एरिया आप हटा दो, टॉप वाले पार्ट का और बॉटम वाले पार्ट का अगर एरिया हम हटा दें तो उसके अलावा जो रिमेनिंग उसका कर्व पार्ट है, जो उसकी साइड वॉल्स है, जैसे यहाँ पे क्यूबॉइड, इसमें क्या बच गया कि सर आप सोचो जिस रूम में आप बैठे हुए हो उस रूम के सिर्फ साइड वॉल्स का एरिया आप निकाल रहे हो, आपने उसका बॉटम वाले पार्ट का, उसके टॉप वाली सीलिंग का, इनका एरिया हटा दिया, तो सर ऊपर से क्या माइनस हुआ एल इंटू बी, नीचे से क्या माइनस हुआ एल इंटू बी, तो बाकी जो रिमेनिंग फोर वॉल्स का जो एरिया बचा वो क्या कहलाएगा सर, उसका कर्व surface area. तो अगर हम इसका फॉर्मूला लिखें तो टू ब्रैकेट में L plus B into H, ये हो जाता है कि सर ये टोटल surface area जो फॉर्मूला आपने लिखा है ना इसी से बना हुआ है कि टोटल surface area का फॉर्मूला अगर टू को अंदर मल्टीप्लाई कर दूं तो लिखूंगा sir two L into B plus two B into H plus two H into L. इसमें से हमने टॉप और बॉटम जो L into B L into B है ये माइनस कर दिया, तो टू एल इंटू बी हमने माइनस कर दिया, तो ये एल इंटू बी इस एल इंटू बी से कैंसिल आउट, तो बचा क्या सर, ये वाला पोर्शन बचा। अच्छा इसमें से टू कॉमन निकाल ले तो देखो टू कॉमन आ जाएगा, टू दोनों में है, एच दोनों में है, एच भी कॉमन निकाल सकते हैं, तो बचा क्या सर हमारे पास two L plus B into H, यही फॉर्मूला आया। तो ये क्या कहलाता है इसका कर्व पार्ट। तो किसी भी सॉलिड का कर्व पार्ट क्या होता है, कर्व पार्ट का एरिया क्या होता है कि सर उसके जो कर्व वाला पोर्शन है ना जिसमें हमने उसके टॉप और बॉटम का एरिया हटा दिया, तो रिमेनिंग पार्ट जो है वो उसका कर्व सरफेस कहलाता है, जिसका एरिया कहलाएगा कर्व surface area. तो एक क्यूबॉइड का कर्व surface area का ये फॉर्मूला होता है। सभी बच्चों को क्लियर कि क्यूब का, क्यूबॉइड का total surface area and cuboid का कर्व surface area क्या होता है, ये हमने लिख दिया। चलिए अब इसी तरह से ये तो क्यूबॉइड की हमने बात कर ली, अब हम बात करते हैं सर क्यूब की कि क्यूब क्या होता है। कि सर ये जो क्यूबॉइड है ना, इसकी सभी फेसेस जो थी वो कैसे शेप के अंदर थी, एक रेक्टेंगल के शेप में। अगर हम इसके ये वाले फेस को थोड़ा सा आप इधर खिसकाते जाओ, सपोज खिसकाते खिसकाते आप इधर ले आए कुछ इस तरह से कि सर इसकी जो ये तीन डायमेंशंस लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट तीनों इक्वल हो गई, तीनों क्या हो जाए सर, इक्वल हो जाए, तो उस केस में ये क्यूबॉइड कौन सा शेप ले लेता है सर, एक क्यूब का शेप ले लेता है। देखो जैसे कि सर यहाँ पे ये क्या है, एक क्यूब है, इसकी भी डायमेंशंस तो तीन ही है कि सर इसमें भी लेंथ है, इसमें ब्रेड्थ है, इसमें भी हाइट है, तीनों चीजें लेंथ ब्रेड्थ इसमें भी है और हाइट भी है इसमें, लेकिन तीनों क्या है, इक्वल है। तो सपोज अगर आप इसके लेंथ को ए से, ब्रेड्थ को भी ए से, हाइट को भी ए से लिख दोगे तो इसका एरिया क्या हो जाएगा कि सर इसकी ऑल फेसेस जो है यहाँ पे सबसे पहले तो देखो कि वो एक स्क्वायर के शेप में है। अब एक स्क्वायर का एरिया क्या होता है सर, साइड्स अगर ए है तो फ्रंट वाले पार्ट का एरिया आप बोलोगे सर ए स्क्वायर, इसके बैकवर्ड वाले पार्ट का एरिया ए स्क्वायर, ग्राउंड वाले फ्लोर का एरिया ए स्क्वायर, टॉप वाले फ्लोर सीलिंग का एरिया ए स्क्वायर, इस वाले पार्ट का एरिया ए स्क्वायर और इस वाले पार्ट का एरिया ए स्क्वायर। तो कितने ए स्क्वायर्स आपको ऐड करने पड़ेंगे, कितने फेसेस है सर, सिक्स फेसेस है। तो ए स्क्वायर एक फेस का अगर एरिया है तो टोटल एरिया कितना हो गया कि सर सिक्स ए स्क्वायर। तो total surface area of a cube is six A square. वहीं पे अगर हम बात करें कर्व surface area की, तो आपको पता है कर्व surface area में टॉप और बॉटम को आप हटा देते हो, तो टॉप वाले पार्ट का एरिया ए स्क्वायर, बॉटम वाले पार्ट का एरिया ए स्क्वायर। अगर four A six A square में से अगर आपने टू ए स्क्वायर माइनस कर दिया तो कर्व surface area आ जाएगा इसका कितना, फोर ए स्क्वायर। बोलो सभी बच्चों को अच्छे से क्लियर हुआ? चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम इन्हीं फॉर्मूले पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करके देखते हैं। देखिए जरा क्वेश्चन क्या कहता है। फर्स्ट क्वेश्चन सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर, एक प्लास्टिक बॉक्स, एक प्लास्टिक का बॉक्स है, प्लास्टिक बॉक्स की बात हो रही है जिसकी डायमेंशंस हमें दी हुई है one point five metre long, one point two five metre wide and sixty five centimetre deep. कि सर एक प्लास्टिक का बॉक्स है जिसमें हमें लेंथ पता है, विड्थ विड्थ पता है। अब विड्थ का मतलब क्या हो गया कि सर विड्थ का मतलब हो गया एक तरह से उसकी ब्रेड्थ, लेंथ यानी कि एल, और डीप, कोई भी अगर क्यूबॉइड है तो उसकी डीप का हो या उसकी हाइट का हो, एक ही चीज होती है। तो क्वेश्चन में अगर डीप भी लिखा हुआ है तो आप सीधे सीधे समझ जाओगे कि सर ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है एक तरह से हाइट को। तो देखो जरा लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट तीन चीजें गिवन है और तीनों डिफरेंट डिफरेंट है। तो यानी कि ये प्लास्टिक का बॉक्स जो है वो कैसे शेप के अंदर होगा कि सर लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट तीनों डिफरेंट एक क्यूबॉइड में होती है। तो हमें सबसे पहले तो ये समझ में आ गया कि प्लास्टिक का जो बॉक्स है ये क्यूबॉइड के शेप में है।
क्यूबॉइड के शेप में। ये आपने लिखा। It is to be open at top. अब ये टॉप से क्या है, ओपन है, टॉप वाला पोर्शन इसका क्या है, ओपन है। Ignoring the thickness of plastic sheet determine, first बोलता है area of sheet required for making the box. कि सर ये जो प्लास्टिक का बॉक्स है ना, ये किसी न किसी शीट से बना हुआ होगा। तो अगर इस प्लास्टिक का बॉक्स आप एज्यूम करो कि सर एक प्लास्टिक का बॉक्स है, हमने इतना तो एज्यूम कर लिया कि ये क्यूबॉइड के शेप में है। जैसे हम देखें सर इसका डायग्राम कुछ ऐसा, हम रफली सोच के देखें, ये कुछ ऐसे शेप के अंदर है, कुछ ऐसा ही शेप है इसका, जिसका टॉप वाला पोर्शन क्या है, ओपन है। तो सर इसके बाकी के जो फाइव वॉल्स हैं, इन सभी वॉल्स के ऊपर तो शीट यूज हो रही है। तो अगर मुझे इसका टोटल शीट का ये पता करना है कि कितनी शीट रिक्वायर्ड है, तो क्या मैं इसके फाइव फेसेस का एरिया कैलकुलेट कर दूं? अब कैसे कैलकुलेट करूं sir, area of sheet required, देखो जरा लिखता हूं यहां पे कि सर एरिया, और वो भी किसका, sheet required, area of sheet is equal to, सबसे पहले तो आप एज्यूम करो, देखो जैसे सर ये प्लास्टिक का बॉक्स है, अब प्लास्टिक के बॉक्स के चार तो इसके साइड वॉल्स हैं, फोर साइड वॉल्स हैं, तो उन फोर साइड्स वॉल्स का एरिया, तो आप क्या बोलोगे सर क्यूबॉइड के जब फोर साइड वॉल्स का एरिया हम इंक्लूड करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, कर्व surface area. तो यहां पे लिखोगे सबसे पहले आपके sir curve surface area of cuboid, then उसके अंदर कि सर ऊपर वाला टॉप वाला पोर्शन तो ओपन है, लेकिन बॉटम वाला तो है ना, बॉटम वाला, तो बॉटम वाले पार्ट का एरिया क्या होता है, एल इंटू बी। अभी हमने जब फॉर्मूला बनाए थे तब भी तो सीखा था, तो हम लिख देंगे area of base, area of base. अब एक क्यूबॉइड का कर्व surface area का फॉर्मूला अभी आपने लिखा था two L plus B into H plus base का एरिया एल इंटू बी, बोलो करेक्ट। अब यहां पे आपको लेंथ पता है, ब्रेड्थ पता है, हाइट पता है, लेकिन एक चीज नोट करो कि सर लेंथ गिवन है मीटर में, ब्रेड्थ गिवन है मीटर में और हाइट गिवन है सेंटीमीटर में। तो थोड़ा सा इजी करने के लिए हम इसे क्या करते हैं, सबको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो देखो अगर, क्योंकि यूनिट सबकी सेम होनी चाहिए ना, तो ये वन पॉइंट फाइव मीटर को आप सेंटीमीटर में लिखोगे तो क्या लिखोगे सर, एक सौ पचास सेंटीमीटर। एक सौ पच्चीस मीटर को क्या लिखोगे सर, एक सौ पच्चीस मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दे रहा हूं, तो एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर, और ये तो ऑलरेडी सेंटीमीटर में, तो अब सबकी वैल्यूज पुट करते हैं यहाँ क्वेश्चन के अंदर। इस फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करी तो two as it is, length बताओ कितनी लिखी आपने, एक सौ पचास प्लस ब्रेड्थ कितनी है कि सर ब्रेड्थ है एक सौ पच्चीस इंटू हाइट कितनी है sir sixty five plus L into B, L की वैल्यू एक सौ पचास, ब्रेड्थ कितनी है सर एक सौ पच्चीस। अब इसे सॉल्व कर सकते हैं, देखो सॉल्व करने का तरीका कि सर यहां पे सबसे पहले टू और सिक्सटी फाइव को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो सिक्सटी फाइव का डबल कितना हो जाएगा सर एक सौ तीस, करेक्ट। अच्छा ब्रैकेट के अंदर एक सौ पचास और एक सौ पच्चीस ऐड होके कितना हो गया कि सर ये दो सौ पचहत्तर प्लस, अच्छा वन फिफ्टी को वन ट्वेंटी फाइव से जरा मल्टीप्लाई करो, फिफ्टीन की टेबल तो याद है ना कि सर ये पहले तो जीरो आ जाएगा पीछे, फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव का five carry seven, fifteen two जा थर्टी, थर्टी और सेवन थर्टी सेवन का seven carry three, fifteen one जा फिफ्टीन और थ्री अगर हमने ऐड किया तो eighteen, one eight seven five zero. अब इसे भी मल्टीप्लाई करना बाकी है तो कर दो इसको भी मल्टीप्लाई। देखो पहले तो zero as it is, thirteen five जा सिक्सटी फाइव का five carry six, thirteen seven जा नाइनटी वन, नाइनटी वन में अगर सिक्स ऐड करूंगा तो नाइनटी सेवन का seven carry nine, thirteen two जा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में अगर हम नाइन ट्वेंटी सिक्स में अगर हम नाइन ऐड करेंगे तो कितना आएगा थर्टी फाइव, तो three five seven five zero इसमें ऐड करना है one eight seven five zero. अगर इन दोनों को ऐड कर दें तो यूनिट डिजिट जीरो और जीरो जीरो, ध्यान से ऐड करना, फाइव और फाइव टेन का जीरो कैरी वन, सेवन और वन एट और एट और सेवन फिफ्टीन का फाइव कैरी वन, एट और एट और सिक्स फोर्टीन, फोर्टीन का फोर, फोर्टीन का फोर कैरी वन, थ्री और वन फोर और वन फाइव। यूनिट क्या लिखोगे, सेंटीमीटर स्क्वायर, करेक्ट। यह हमने रिक्वायर्ड शीट का एरिया कैलकुलेट कर दिया। क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हुआ है सॉल्व, ये तो क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट अभी हमने सॉल्व किया। अब सेकंड पार्ट देखो, second part, the cost of sheet for it if a sheet measuring one metre square cost rupees twenty. कि सेकंड पार्ट के अंदर अब आपको क्या करना है सर, कॉस्ट कैलकुलेट करनी है, कॉस्ट कैलकुलेट करनी है, ये कॉस्ट कैलकुलेट करनी है। तो आपको गिवन है कि सर वन मीटर स्क्वायर की कॉस्ट है रुपीज ट्वेंटी, तो इतने सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट क्या होगी। तो सबसे पहले क्यों ना कि सर मुझे जब यूनिटरी कॉस्ट, यहां पे कॉस्ट दी हुई है वन मीटर स्क्वायर की कितनी, रुपीज ट्वेंटी गिवन है, ट्वेंटी रुपीज गिवन है। तो यहां पे मैंने जो एरिया निकाला है सर वो किसमें, सेंटीमीटर में। तो सबसे पहले क्या करूंगा सर, इसे मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हम लिखते हैं सबसे पहले तो एरिया जो अभी हमने कैलकुलेट किया है five four five double zero, अभी ये सेंटीमीटर स्क्वायर में, मीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करो कि सर सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड बाय हंड्रेड स्क्वायर है इसलिए दो बार हंड्रेड लिख दिया। तो बोलो कितना आएगा सर, दो जीरो से ये दो जीरो पॉइंट यहां लग जाएगा, तो five point four five unit लिख दोगे मीटर स्क्वायर, करेक्ट। अब आपको खुद क्वेश्चन में दे रहा है कि सर वन मीटर स्क्वायर की कॉस्ट कितनी है, रुपीज ट्वेंटी, तो इतने मीटर स्क्वायर कि sir five point four five metre square की कॉस्ट क्या हो जाएगी सर, ट्वेंटी से इसको मल्टीप्लाई कर दो, five point four five, point यहां से हटाओगे नीचे जीरो, ट्वेंटी वन ये कट गया, फाइव टाइम्स फाइव से इसको कैंसिल कर दो वन जीरो नाइन, तो आपके पास कॉस्ट आ गई सर कितनी, वन जीरो नाइन रुपीज।
ये आंसर। हमने टोटल कॉस्ट भी निकालने के लिए बोला था, हमने टोटल कॉस्ट भी कैलकुलेट कर दी। बोलो क्वेश्चन हुआ सॉल्व, कर दिया आपने। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में आपको पता है कि length, breadth and height of a room are five metre, four metre and three metre. सबसे पहले तो हमने देखा कि सर लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट दी हुई है ना रेस्पेक्टिवली, तो ये लेंथ हो गई, ये ब्रेड्थ हो गई और ये हाइट हो गई, तीनों की यूनिट भी सेम है, कोई टेंशन नहीं सर, लेंथ ब्रेड्थ हाइट तीनों डिफरेंट है, तो समझ में आ गया सर वो कैसा है, एक क्यूबॉइड के शेप में। तो रूम जो है वो कैसे शेप के अंदर है सर, क्यूबॉइड के शेप में। Find the cost of white washing. अब वो रूम के अंदर क्या हो रहा है, व्हाइट वॉशिंग हो रही है। White washing the walls of the room and the ceiling at the rate of rupees seven point five zero per metre square. कि सर ये अगर रेट है, मुझे क्या करना है कि सर आप सपोज करो, आप इमेजिन करो कि कोई रूम में हो, आप किसी रूम में अभी देख रहे हो इस सेशन को यहाँ पे बैठे हुए, और उस रूम में आपको सपोज व्हाइट वॉश करवाना है, तो व्हाइट वॉश कहाँ कहाँ होगा कि सर उसकी फोर वॉल्स पे और साथ में उसकी सीलिंग के ऊपर, इन पोर्शंस पे उसको व्हाइट वॉश कराना है। तो यहाँ पे आपको पूछता है बताओ इस पे सीलिंग इन सब पे अगर मुझे व्हाइट वॉश कराना है तो कॉस्ट कितनी लगेगी। आप दुकानदार के किसी के पास जो पेंट करता है उससे पूछे तो उसने बोला मैं तो वन मीटर स्क्वायर की कॉस्ट है मेरी सेवन पॉइंट फाइव जीरो। तो अगर मुझे इन सभी पोर्शन का टोटल एरिया पता लग जाए, टोटल एरिया अगर मुझे पता लग जाए तो उसको one seven point five zero से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे टोटल कॉस्ट आ जाएगी। बात क्लियर हुई? तो मुझे यहां पे one metre square one metre square की कॉस्ट क्या दी हुई है, रुपीज सेवन पॉइंट फाइव जीरो, ये आपको गिवन है। तो अब आप अगर टोटल एरिया निकाल लो जहां पे व्हाइट वॉश कराना है, तो उस एरिया को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं सेवन पॉइंट फाइव जीरो से, तो क्या मुझे टोटल कॉस्ट पता लग जाएगी। बात इतनी क्लियर हुई? तो ये क्या आ गया कि सर ये मेरे पास आ गया टोटल कॉस्ट का फॉर्मूला। सबसे पहले मैंने तैयार कर दिया कि जो मुझसे पूछ रहा है ना क्या टोटल कॉस्ट कैलकुलेट करने बोल रहा है, तो मैंने कहा सर एरिया, एरिया जहां पे एरिया जहां पे व्हाइट वॉश होना है, area of white wash into seven point five zero कर दिया। अब एरिया जहां पे व्हाइट वॉश होना है तो वो कौन सा है कि सर वो सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं। तो एरिया ऑफ that is क्या होगा कि सर फोर वॉल्स पे एक तो मुझे व्हाइट वॉश कराना है और साथ में सीलिंग पे कराना है, तो फोर वॉल्स सभी की length breadth height different different है, तो यहां पे आप क्या बोलोगे क्यूबॉइड है, और क्यूबॉइड की फोर वॉल्स क्या हो गया उसका कर्व surface area. तो आप यहां लिखोगे sir curve surface area of cuboid, इसके अलावा आप और कहां करवाना है सर? सीलिंग पे, इंक्लूडेड सीलिंग, कि सर यहां पे सीलिंग पे भी तो व्हाइट वॉश करवाना है, कि हमें यहां पे बोला गया है सीलिंग पे भी, सीलिंग पे भी तो आपको व्हाइट वॉश करवाना है, फोर वॉल्स एंड सीलिंग। तो सीलिंग का एरिया, एरिया ऑफ सीलिंग, इनको अगर मैं ऐड कर दूं तो मेरे पास टोटल एरिया पता लग जाएगा। तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं, यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। अब क्यूबॉइड के एरिया, कर्व surface area का फॉर्मूला लिखोगे सबसे पहले two L plus B into H, then plus करेंगे सीलिंग का एरिया, सीलिंग का एरिया फ्लोर के एरिया के बराबर, फ्लोर का एरिया क्या होता है L into B, last question में भी आपने देखा था, तो यहां पे भी आप कर दोगे sir L into B, L into B. अब यहां वैल्यूज पुट कर दो कि सर टू ब्रैकेट में एल की वैल्यू फाइव, ब्रेड्थ की वैल्यू फोर, हाइट की वैल्यू कितनी है sir three, plus L into B five into four, five into four. Solve करें सर इसको, देखें सर फाइव को फाइव और फोर ऐड होके नाइन, नाइन को टू से मल्टीप्लाई करूंगा एटीन, एटीन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन थ्री होता है फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर में ट्वेंटी ऐड करोगे तो आपके पास टोटल एरिया आ जाएगा जिसमें आपको पेंट कराना है, that is seventy four metre square. अब ये एरिया आ गया आपके पास व्हाइट वॉश का, तो यहां पुट कर दे, हमारे पास टोटल कॉस्ट आ जाएगी क्या, तो यहां पे लिखते हैं सर फॉर्मूला तो हम पहले ही तैयार करके थे कि sir total cost is equal to seventy four into seven point five zero. Seventy four को अगर सेवन पॉइंट फाइव जीरो से मल्टीप्लाई करें तो कितना आता है, अब इसे तो मल्टीप्लाई आपको करना पड़ेगा। देखो सर अगर सेवेंटी फोर को सेवन पॉइंट फाइव जीरो से आप मल्टीप्लाई करोगे तो कैलकुलेट करके देखो कितना आता है, मल्टीप्लाई करके देखो, इसे तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आप लोगों को, कितना आएगा इसका मल्टीप्लाई करने पे। वेरी गुड, बिल्कुल वेरी गुड, बिल्कुल कि सर हमारे पास कॉस्ट आ जाएगी five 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 rupees triple five आ जाएगी, ये टोटल कॉस्ट हो गई, ये इसका आंसर तैयार। क्वेश्चन सॉल्व, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, the floor of a rectangular hall has a perimeter. कि सर एक कोई रेक्टेंगुलर हॉल है, कैसा है रेक्टेंगुलर, जरा ध्यान करो, किसी रेक्टेंगुलर हॉल का फ्लोर उसका पेरीमीटर आपको दे रहा है, रेक्टेंगल है। अब कोई भी सॉलिड, कोई भी सॉलिड जिसका एक फेस अगर रेक्टेंगल के शेप में है तो वो कैसा सॉलिड होगा, क्लिक हो गया इमेज कि सर क्यूबॉइड है, तो यहाँ पे हमें सबसे पहले तो ये भी पता लग गया कि सर ये जो हॉल है ना वो क्यूबॉइड के शेप में है। अब उस क्यूबॉइड के फ्लोर का यानी कि उसके बेस का हमें पेरीमीटर गिवन है, पेरीमीटर गिवन है कि सर यहाँ पे अगर मैं क्यूबॉइड सोचूं ना, ये अगर मैं एक जस्ट एक रफ डायग्राम यहाँ पे बनाऊं तो इसका बेस का बेस, ये जो फ्लोर है इस फ्लोर का पेरीमीटर बताओ, फॉर्मूला क्या लिखोगे, फॉर्मूला क्या लिखोगे सर? मैं कहूंगा कि पेरीमीटर, पेरीमीटर एक रेक्टेंगल के पेरीमीटर का formula two L plus B which is equal to, मुझे गिवन है टू फिफ्टी मीटर, यही गिवन है। अब आपसे बोलता है if the cost of painting the four walls at the rate of rupees ten per meter square is rupees fifteen thousand, find the height of the wall। अरे जरा फील करो इस क्वेश्चन को, बेहतरीन सा क्वेश्चन, बेहतरीन सा क्वेश्चन। देखो क्या कि आपने क्या किया, आपको क्या बोला कि सर आप सपोज करो किसी जिस हॉल में अभी बैठ के या जिस रूम में आप बैठ के अभी देख रहे हो सेशन को, आप इमेजिन करो कि सर उसका जो फ्लोर है ना, जो फ्लोर है, फ्लोर उसका पेरीमीटर हमें दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो मैंने लिख दिया टू रेक्टेंगल के शेप में, टू एल टू ब्रैकेट में L plus B is equal to two fifty metre, ये मुझे दिया हुआ था। अब मुझसे बोला गया कि मैंने इसके फोर वॉल्स के ऊपर क्या किया सर, पेंटिंग करवाई, पेंट करवाया आपने, उसके ऊपर पेंट करवाया, उसकी कॉस्ट उसकी कॉस्ट कितनी थी सर, टोटल कॉस्ट आई मेरे पास फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। तो पेंट करवाओगे तो भाई कुछ रेट तो होगी, तो रेट क्या है सर, रेट क्या है, यहां पे देखो आपको रेट गिवन है कि sir ten rupees rupees ten per metre square थी। तो यहां पे अगर मैं आपसे पूछूं कि सर ये फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज कैसे आपने पे किया, आपने बोला कि सर मैं जिस दुकानदार से पूछा था ना तो उसने बोला था कि अगर आप वन मीटर स्क्वायर एरिया पे पेंट मुझसे करवाओगे तो उसकी कॉस्ट मैं लूंगा टेन रुपीज, उसकी कॉस्ट मैं लूंगा सर कितनी, टेन रुपीज। तो मैंने उसको टोटल एरिया बता दिया, टोटल एरिया बता दिया कि सर इतना एरिया है, इतना एरिया है, उस पे इतने इतने मीटर स्क्वायर एरिया है। अब उस पे पेंट करने पे कॉस्ट कितनी आई सर, उस उस पूरे एरिया पे कॉस्ट कितनी आई sir, fifteen thousand rupees, fifteen thousand rupees. तो मैं अगर आपसे पूछूं बताओ कितना एरिया था, एरिया कितना था, एरिया कितना था, कितने एरिया पे आपने पेंट कराया कि भाई एक मीटर स्क्वायर एरिया पे पेंट करने पे आप अगर टेन रुपीज दे रहे हो तो बताओ कितने एरिया पे आप पेंट कराओगे कि आप फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज पे करोगे। सर यूनिटरी मेथड लगेगा ना, इस फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर टेन रुपीज का डिवाइड कर देता हूं, मुझे पता लग जाएगा एरिया, एरिया पता लग जाएगा। तो आपको यह भी पता लगा कि एरिया ऑफ फोर वॉल्स, मैं लिखूं यहां पे area of four walls which is equal to, हमें पता लग गया सर फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर टेन का डिवाइड करके मैंने बोल दिया fifteen hundred metre square, fifteen hundred metre square, ये आपने कह दिया। अब आपको पता है फोर वॉल्स कैसे शेप के अंदर है ये हॉल, रेक्टेंगल का बेस था सर, कैसा शेप था, क्यूबॉइड, हमने स्टार्टिंग में डिफाइन कर दिया था। अब क्यूबॉइड के फोर वॉल्स का एरिया यानी उसका कर्व surface area, तो कर्व surface area का फॉर्मूला क्या होता है सर, टू ब्रैकेट में L plus B into H which is equal to जो हमें गिवन है सर कितना, fifteen hundred metre square, ये आपको गिवन है। तो बोलो क्या इसकी वैल्यू आपको पता है पहले से? इसको अगर मैं इक्वेशन वन देता तो फ्रॉम इक्वेशन वन क्या मैं इसकी वैल्यू पुट कर सकता हूं? टू एल प्लस बी की वैल्यू आपको पता है टू फिफ्टी, तो यहाँ एच ही तो आपको कैलकुलेट करना है कि सर इस क्यूबॉइड का मुझे इस फ्लो इस का मुझे हाइट ही तो कैलकुलेट करने के लिए बोल रहा है। तो हम यहाँ पे लिखे सर इसकी वैल्यू तो है कितनी, फ्रॉम इक्वेशन वन हम कह सकते हैं sir two fifty into h is equal to one five double zero. तो आपको यहां से कैलकुलेट करना है सर क्या h which is equal to fifteen hundred divided by two fifty. बोलो सॉल्व कर दें इसको कि सर ये इससे कैंसिल, जीरो से जीरो, ट्वेंटी फाइव से ये वन फिफ्टी कैंसिल होगा कितने टाइम्स सर सिक्स टाइम्स। तो आपके पास हाइट आ गई क्या, हाइट कितनी सर सिक्स मीटर। यूनिट क्या चल रही थी मीटर, तो आपने आंसर कर दिया sir six metre. Question solve, question solve. कितना इजीली हमने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर दिया, हो गया क्वेश्चन सॉल्व। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the paint in a certain container is sufficient to paint an area equal to this. कि सर एक कंटेनर के अंदर क्या है, पेंट है, एक कंटेनर है सर, एक कंटेनर है और उसके अंदर क्या है सर, पेंट है। उस पेंट से उस पेंट से मैं इतने एरिया को पेंट कर सकता हूं, इतने मीटर स्क्वायर एरिया को पेंट कर सकता हूं। तो how much brick of dimensions this dimensions उसकी दी हुई है can be painted out of this container. कि सर ये डायमेंशंस की जो ब्रिक है, डायमेंशंस यानी कि सर ये एक लेंथ हो गई, ये ब्रेड्थ हो गई और ये हाइट हो गई, सेंटीमीटर सेंटीमीटर सेंटीमीटर, ठीक है सर, लेंथ ब्रेड्थ हाइट मुझे पता है। तो इस डायमेंशंस की मैं कितनी ब्रिक्स को इससे पेंट कर सकता हूं? तो सर मैं सपोज कर लेता हूं लेट एन ब्रिक्स को मैं पेंट कर सकता हूं। कितनी ब्रिक्स को पेंट कर सकता हूं सर? एन ब्रिक्स को पेंट कर सकता हूं। तो ब्रिक में पेंट कहां होगा सर? उसके टोटल surface area पे पेंट होगा। तो उन एन ब्रिक्स के टोटल surface area किसके इक्वल होगा सर? इसके। बात क्लियर हुई कि सर क्वेश्चन में समझो, आप फील करो जैसे कोई कंटेनर रखा हुआ है, कोई कंटेनर रखा है आपके पास में और उसमें इतने उससे उसमें जो पेंट है उसमें क्या रखा है, पेंट रखा हुआ है और उस पेंट से आप इतने एरिया को पेंट कर सकते हो। अब आपको वहां पे सपोज नंबर ऑफ ब्रिक्स रख दी वहां पे जिनकी डायमेंशंस ये है, तो आपसे पूछा जाए कि बताओ अब ये जो पेंट है इस पेंट से मैं ऐसे कितनी ब्रिक्स को पेंट कर सकता हूं। तो मैंने कहा कि सर एक काम करो, मैं लेट करता हूं एन ब्रिक्स को मैं पेंट कर सकता हूं। अब ब्रिक्स पे पेंट कहां होगा सर? उसके surface area पे, टोटल surface area पे। तो एन ब्रिक्स का जो टोटल surface area होगा वो इस पेंट के बराबर होगा। इस पे, इस एरिया से ये जो इसके अंदर पेंट है उससे आप एन ब्रिक्स को ही तो उसके टोटल surface area को पेंट कर रहे हो। तो आपने लिख दिया कि सर अगर लेट एन ब्रिक्स को पेंट कर सकता हूं तो मैं लिखूंगा N into total surface area of brick is equal to कि सर वो इसके इक्वल होगा एरिया ऑफ पेंट जो कितना है सर हमें गिवन है nine point three seven five metre square. बोलो सही, हमने लिख दिया। एन की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है कि सर एन की वैल्यू मुझे कैलकुलेट करनी है, मुझे यही तो बताना है कितनी ब्रिक्स को पेंट कर सकता हूं। तो n is equal to nine point three seven five divided by total surface area of brick. ठीक है, तो अब बचा क्या सर, अगर n निकालना है तो total surface area of brick निकालना पड़ेगा। तो total surface area of brick calculate कर देते हैं। ब्रिक कैसे शेप के अंदर है sir, dimensions length breadth height given है, तीनों डिफरेंट है, तो कैसा शेप हो गया सर, क्यूबॉइड का शेप हो गया। तो आप लिखोगे कि sir total surface area of brick, क्या क्यूबॉइड का टोटल surface area का फॉर्मूला टू ब्रैकेट में L into B plus B into H plus H into L, correct. फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करते हैं कि sir two as it is, length बताओ कितनी, twenty two point five into breadth है टेन, ठीक है, प्लस ब्रेड्थ इंटू हाइट यानी कि sir ten into seven point five plus twenty two point five को मल्टीप्लाई करना है सेवन पॉइंट फाइव से, ठीक है, करते हैं सर। देखो अगर इसे टेन से मल्टीप्लाई करूंगा, सबसे पहले तो ये टू बाहर है तो ये कितना हो गया सर, डेसिमल हट जाएगा, टू टू फाइव। टेन को सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा सेवन पॉइंट फाइव से तो ये सेवेंटी फाइव आ गया, प्लस अब टू टू फाइव को आप सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करके देखो, टू टू फाइव को कि सर यहाँ रफ में कर लेता हूँ, two two five upon ten है जिसे मैं seventy five upon ten, ten को यहाँ लिख दिया, इससे मल्टीप्लाई करना चाह रहा हूँ। तो मल्टीप्लाई करके देखिए सर क्या होगा, ये कैंसिल तो हो नहीं सकता, इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, डिवाइड बाय टू करना पड़ेगा। तो टू टू फाइव को अगर सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करो देखो कितना आता है, करो जरा two two five into seventy five, इसको मल्टीप्लाई करके देखो कितना आता है, रफ में करके देखो फटाफट से। टू टू फाइव को अगर आप सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो one sixty eight point seven five आ जाएगा। कितना आ जाएगा, one sixty eight point seven five ये आ जाएगा। अब one sixty eight point seven five के अंदर ये सब ऐड कर देते हैं। देखो इनको ऐड करना तो बड़ा इजी है कि सर ये टू टू फाइव में सेवेंटी फाइव ऐड होगा तो थ्री हंड्रेड हो गया, थ्री हंड्रेड में पहले हंड्रेड ऐड किया तो फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड में sixty eight, four sixty eight, four sixty eight point seven five, correct. अब इसे टू से मल्टीप्लाई कर दो, इसका डबल कर दो तो हमारे पास ये आ जाएगा सर कितना कि सर ये फाइव को टू से मल्टीप्लाई किया टेन, कैरी वन, फोर्टीन और वन फिफ्टीन, डेसिमल लगाया, कैरी वन, सिक्सटीन और वन सेवनटीन, कैरी वन, ट्वेल्व और वन थर्टीन, कैरी वन, ये एट और वन नाइन, ये इतने यूनिट क्या लिखोगे सर, सब सेंटीमीटर में था तो सेंटीमीटर स्क्वायर हमने लिखा। अब सर ये वैल्यू जो हमने निकाली टोटल ब्रिक्स की, ये यहां पे पुट कर दें, लेकिन जरा एक चीज ध्यान दो, आपको जो यहाँ पे एरिया दिया हुआ है ये किसके इक्वल है सर, मीटर स्क्वायर में है। तो सबसे पहले सर इस सेंटीमीटर स्क्वायर को भी आप मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करो, तो आप क्या लिखोगे कि सर नाइन थ्री सेवन, ये अगर इसे सेंटीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करोगे तो जीरो आगे लग जाएगा और ये डेसिमल यहां आ जाएगा, zero point zero nine three seven five metre square, correct. अब ये वैल्यू यहां पुट कर दो, ये मीटर स्क्वायर में आ गया आपके पास एरिया। तो अब यहां पे अगर मैंने एन की value, number of bricks calculate करने के लिए वैल्यू पुट करी तो nine point three seven five divided by इसका zero point zero nine three seven five, decimals हटाओ जरा कि सर ये डेसिमल यहां से हटा, तीन डिजिट है तो तीन जीरो, यहां से डेसिमल हटा तो यहां से चार डिजिट्स हैं तो एक दो एक दो तीन चार पांच, पांच डिजिट्स हैं तो एक दो तीन चार पांच, करेक्ट। अब ये sir nine three seven five nine three seven five ये तो कैंसिल आउट, ये तीन जीरो से ये तीन जीरो कट गए, तो कितनी ब्रिक्स आई, ओनली टेन, ओनली टेन, एक दो तीन चार, अच्छा एक जीरो हमने कम कर दी, यहाँ पांच जीरोस थी, जरा ध्यान रखो कितनी जीरोस थी, फाइव जीरोस थी, इसके बाद पांच डिजिट है ना, एक दो तीन चार पांच, तो ये तीन जीरो ये कैंसिल, तो कितनी आई नंबर ऑफ ब्रिक्स, एन की वैल्यू हंड्रेड। तो कितनी ब्रिक्स को आप इस पेंट के थ्रू आप कितनी ब्रिक्स को पेंट कर सकते हो, नंबर ऑफ ब्रिक्स कितनी आ गई सर हंड्रेड। ये इस क्वेश्चन का आंसर। क्लियर सभी बच्चों को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में अब आपको दिया हुआ है एक cubical box has edge ten centimetre and another cuboid cuboidal box has is one point two five centimetre long, ten centimetre wide and eight centimetre high. Which box has greater lateral surface area and by how much? Lateral surface area का मतलब होता है सर उसका कर्व surface area. किसी भी किसी भी सॉलिड के लेटरल surface area का मतलब क्या होता है, उसका कर्व surface area. तो आपको यहाँ पे दो चीजें गिवन है, एक क्यूबिकल बॉक्स है और एक क्यूबॉइडल बॉक्स है, दोनों के डायमेंशंस आपको गिवन है। तो आपसे पूछ रहा है किसका लेटरल surface area ज्यादा है, किसका ज्यादा है। Then next part में पूछता है which box has smaller smaller total surface area and by how much, and by how much, ये आपसे पूछ रहा है। तो हमारे पास एक क्यूब, अगर मैं क्यूब क्यूबिकल जो बॉक्स है अगर क्यूबिकल बॉक्स की बात करें, आपको इस क्यूबिकल बॉक्स के अंदर ए गिवन है, इसकी साइड की लेंथ टेन सेंटीमीटर। तो अगर आपको इसकी साइड की लेंथ पता है तो आप अगर मुझे ये बताओ कि सर इसका कर्व surface area क्या होगा। सर कर्व surface area इसका होता है फॉर्मूला फोर ए स्क्वायर, यानी कि four into hundred that is equal to four hundred metre square. अगर मैं इसका आपसे पूछूं टोटल surface area तो आप क्या बोलोगे सर सिक्स ए स्क्वायर, यानी कि सर सिक्स इंटू ए का स्क्वायर हंड्रेड, यानी कि सिक्स हंड्रेड मीटर स्क्वायर। अच्छा, अब इसी तरह से सर क्यूबॉइड की बात करें, क्यूबॉइड क्यूबॉइडल क्यूबॉइडल जो बॉक्स है, अब आपको इसके डायमेंशंस गिवन है कि sir length twelve point five, breadth ten and height that is one eight centimetre. सब सेंटीमीटर में, सॉरी ये हमने सेंटीमीटर करना है, यूनिट का जरा ध्यान रखना, ये सेंटीमीटर में है, ठीक है। सब किस में है सर? सेंटीमीटर में, ये सेंटीमीटर में, ये भी सेंटीमीटर सेंटीमीटर सेंटीमीटर, ठीक है। तो एरिया जो हमने यहाँ पे अभी क्यूबॉइड के लिए कैलकुलेट किया ना, centimetre square centimetre square, correct है। अच्छा, अब इस क्यूबॉइड का curve surface area total surface area हम कैलकुलेट कर देते हैं कि सर यहाँ पे कर्व surface area अगर कैलकुलेट किया जाए तो two L plus B into H, तो टू एल प्लस बी, इसको डायरेक्ट कर दें क्या कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव में टेन ऐड कर दें तो कितना आ जाएगा सर? करेक्ट। एट को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा सिक्सटीन इंटू ये, करेक्ट है। अगर मैं इसका डेसिमल हटाऊं तो ये नीचे जीरो। अब कैंसिल आउट करो, देखो कुछ कैंसिल कर सकते हैं सर, ये टू से कैंसिल होगा एट टाइम्स, ये टू से कैंसिल हो जाएगा फाइव टाइम्स, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर और ये फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव को बस एट से मल्टीप्लाई करना है, कितना इजी हो गया। तो फोर्टी फाइव into eight अगर हम कर दे तो हमारे पास कर्व surface area आ जाएगा एट फाइव ज़ा फोर्टी जीरो, एट फोर ज़ा थर्टी टू और four thirty six, three sixty, unit लिखोगे सेंटीमीटर स्क्वायर। अब अगर आप इसी का टोटल surface area भी कैलकुलेट करते हो तो टोटल surface area क्या हो जाएगा कि सर दो तरीके हैं, या तो आप फॉर्मूला लिख दो, या तो आप फॉर्मूला लिख दो two into L into B plus B into H plus H into L, या फिर आप ये भी कर सकते हो कि सर कर्व surface area जो आपने कैलकुलेट किया ना इसमें बेस और टॉप का एरिया इंक्लूड कर दो। तो मैं ये भी तो कर सकता हूं सर कि अगर ये थ्री सिक्सटी जो कर्व surface area है इसके अंदर two L into B add कर देता हूं, तो यहां लिखें sir three sixty into two into नहीं सॉरी यहां पे क्या है प्लस है, प्लस टू इंटू एल कितना है sir twelve point five, base कितना है टेन, मल्टीप्लाई कर दो सर वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, डायरेक्ट लिख दो ना L into B, twelve point five को टेन से मल्टीप्लाई करोगे डेसिमल हट जाएगा तो ये आ जाएगा। अब इनको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा थ्री सिक्सटी प्लस ये कितना हो गया सर टू फिफ्टी। अब थ्री सिक्सटी में टू फिफ्टी तो हर कोई बच्चा ज्वाइन ऐड कर देगा, कितना हो गया sir six hundred and ten, unit लिखोगे सेंटीमीटर स्क्वायर। अब जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना आप उसका जवाब आप इतनी आसानी से दे दोगे ना कि सर देखो फर्स्ट पार्ट पूछता है किसका किसका surface, the greater lateral surface area, greater lateral surface area किसका है कि सर अगर क्यूब क्यूब की बात करें तो उसका लेटरल surface area यानी curve surface area that is four hundred, और क्यूबॉइड की बात करें तो that is three sixty. तो हम बोलेंगे कर्व surface area किसका किसका कि सर क्यूब का, क्यूब का कर्व surface area या lateral surface area of cube is greater than lateral surface area of cuboid. ठीक है, करेक्ट है। Lateral surface area of cube is greater than lateral surface area of cuboid. कितना ग्रेटर है ये भी तो आपसे पूछ रहे हैं, तो हम इनको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं कि सर कितना फोर हंड्रेड में से आप थ्री सिक्सटी को माइनस कर दो, that is equal to forty, unit लिखोगे सेंटीमीटर स्क्वायर। फर्स्ट पार्ट का आंसर। सेकंड पार्ट, किसका टोटल surface area great, किसका टोटल surface area स्मॉलर है, स्मॉलर टोटल surface area. तो टोटल surface area cube का सिक्स हंड्रेड है और टोटल surface area cuboid का सिक्स हंड्रेड टेन है, तो यानी कि स्मॉलर किसका है, क्यूब का है। तो हम लिखेंगे total surface area of cube is smaller than total surface area of cuboid. Cuboid कितना ग्रेटर है कि सर यहां पे देखो सिक्स हंड्रेड टेन में से आप माइनस कर दोगे sir six hundred which is ten centimetre square. ये इसका आंसर, ये इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव ये भी सॉल्व, दोनों पार्ट आपने इसके कर दिए, इजी है, इजीली कर सकते हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a small indoor indoor green house is made entirely of glass planes including base. कि सर क्या है कि एक इंडोर ग्रीन हाउस है और उसके आपसे पूछता है is made entirely of glass plane, कि यानी कि सर उसको पूरे कंप्लीटली ग्लास से फॉर्म किया गया, इवन उसके बेस को भी, including its base held together with the tape, कि सर उन सभी को ना एक टेप से रख के हमने ज्वाइन किया है। It is thirty centimetre long, twenty five centimetre wide and twenty five centimetre high. कि लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, लेंथ, ये ब्रेड्थ और ये हाइट, ये तीनों चीजें हमें अगर गिवन है, तीनों डिफरेंट डिफरेंट है, तो सीधी सी बात क्या हो गई सर, ये कैसे शेप के अंदर है, जो ग्रीन हाउस आपने फॉर्म किया है वो क्यूबॉइड की शेप में। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि सर हमने इतना तो समझ लिया कि ये जो क्यूबॉइड है क्यूबॉइड के शेप में है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट हमें पता है, और ये कंप्लीटली इसको सबसे किससे बनाया गया, इवन इंक्लूडिंग इट्स बेस, इसको हमने ग्लास से फॉर्म किया। क्वेश्चन ये पूछता है what is the area of the glass, कि सर ग्लास का एरिया क्या होगा। तो सीधी सी बात है सर, जो टोटल surface area ग्लास कहां पे लगा है सर, टोटल सरफेस पे लगा है ना, उसके four walls including ceiling and floor सब पे लगा हुआ है सर। इसका मतलब इसका टोटल surface area आ जाएगा क्यूबॉइड का, वो किसके इक्वल हो जाएगा, एरिया ऑफ ग्लास के। Then how much tape is needed for all the twelve edges, कि सर ट्वेल्व एजेस के लिए कितनी टेप रिक्वायर्ड होगी। दोनों पार्ट हम करते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले कि आपसे पूछा एरिया ऑफ ग्लास, आप क्या लिखोगे, एरिया ऑफ ग्लास, यही कैलकुलेट करने बोल रहा है, तो आप क्या बोलोगे sir, area of glass is equal to total surface area of cuboid. अब एक क्यूबॉइड का टोटल surface area का फॉर्मूला क्या होता है कि सर टू ब्रैकेट में L into B plus B into H plus H into L, correct है, करेक्ट। चलिए अगर यहां पे वैल्यूज पुट कर दूं तो सर लेंथ पता है, लेंथ कितनी थर्टी, ब्रेड्थ गिवन है कितनी sir twenty five, plus breadth है सर ट्वेंटी फाइव, हाइट कितनी है वो भी twenty five, plus H into L यानी thirty into twenty five, correct, ठीक है। अब कैलकुलेशन को इजी करना है तो देखो एक तरीका तो ये सबको मल्टीप्लाई कर करके आप ऐड करो, या फिर मैं ये सोचूं सर ट्वेंटी फाइव यहां पे भी ट्वेंटी फाइव यहां पे भी ट्वेंटी फाइव यहां पे भी, तो क्यों ना कॉमन ले लूं इस ब्रैकेट में से, तो क्यों ना सर इसे two into twenty five common निकाल के मैं लिखूं सर इसे thirty plus twenty five plus thirty. अब करो सर इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आएगा फिफ्टी, अच्छा इन सबको सिक्सटी, ये सिक्सटी और ट्वेंटी एटी और ये हो गया एटी फाइव। अब मल्टीप्लाई कर सकते हो, कितना इजी हो सकता है कि सर ये जीरो, फाइव को फाइव से ट्वेंटी फाइव का फाइव, कैरी टू, फोर्टी और two forty two, four two five zero. Unit क्या लिख दोगे, यूनिट क्या लिखोगे सर, सब किसमें सेंटीमीटर में है तो यूनिट लिख देंगे सर सेंटीमीटर स्क्वायर।
ये फर्स्ट पार्ट का हमने सॉल्व किया। तो area of glass first part में आपसे बोल रहा था कि इस ग्रीन हाउस के बनाने में एरिया ऑफ ग्लास कितना यूज हो रहा है कि sir four two five zero. अब then आपसे अब नेक्स्ट पार्ट में क्या बोलता है कि sir how much tape is needed for all of its edges, all of its edges, कि सर ये क्यूबॉइड के शेप में है ना, जरा ध्यान से देखना। अब इसकी ये जो एजेस हैं, ये एज, ये एज, ये एज, ये एज, इसके पीछे ये वाली एज, ये वाली एज और ये वाली एज, इन सभी एजेस पे क्या लगा हुआ है सर, टेप लगा हुआ है। तो पूछता है how much tape is needed for all of its twelve edges. तो आपको पता है सर इसमें लेंथ कितनी बार होता है कि सर यहां पे लगा होगा ये लेंथ के बराबर, यहां पे लगा होगा ये भी लेंथ के बराबर, यहां पे लगा होगा ये भी लेंथ के बराबर, और यहां पे भी इंक्लूड किया होगा ये भी लेंथ के बराबर। कितनी लेंथ्स हैं सर, फोर लेंथ। तो मैं लिख दूं कि सर यहां पे सेकंड पार्ट अगर मैं लिखूं तो क्या कैलकुलेट करना है मुझे, how much how much tape tape is equal to, सबसे पहले लिखा मैंने फोर एल कि सर फोर तो इसकी लेंथ, then यहां पे ब्रेड्थ, ये ब्रेड्थ, ये ब्रेड्थ और ये ब्रेड्थ, यहां इन चार पोजीशन पे भी लगा होगा, तो सर यहां पे फोर ब्रेड्थ प्लस ये हाइट, ये हाइट, ये हाइट और ये हाइट, इन पे भी टेप लगाया है, तो सर कितनी हाइट्स हो गई फोर एच। अगर सब में से फोर कॉमन ले लूं तो लिखूंगा sir L plus B plus H, सभी की वैल्यूज आपको पता है, लिखो वैल्यूज पुट करो। एल की value thirty, breadth twenty five, height twenty five, twenty five और ट्वेंटी फाइव फिफ्टी, फिफ्टी और थर्टी एटी, एटी को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सर थ्री ट्वेंटी। यूनिट लिखोगे क्या सर, सेंटीमीटर। ये लेंथ है इसलिए इसकी यूनिट क्या आ गई सेंटीमीटर, वो एरिया था इसलिए centimetre square. Question solve, question solve. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब आपको क्या कहता है, ये अपने आप में एक बेहतरीन सा क्वेश्चन, थोड़ा सा लेंदी जरूर हो सकता है लेकिन आप इसे समझ जाओगे इजीली। कि Shanti sweet stall was placing an order for making cardboard boxes for packing their sweets. कि सर एक कोई स्वीट स्टॉल है, अब वो क्या करती है कि सर स्वीट्स को पैक करने के लिए कार्डबोर्ड के बॉक्स बना रही है, कार्डबोर्ड के बॉक्स बना रही है। Two sizes of boxes were required, दो साइज के बॉक्स बनते हैं। The bigger of dimension, एक तो है बिगर वाला, बिगर वाला जिसकी डायमेंशंस आपको गिवन है twenty five centimetre, twenty centimetre और five centimetre. And the smaller of dimension की जो स्मॉलर है उसकी dimensions fifteen, twelve and five centimetre. For all the overlaps five percent of total surface area is required extra. कि सर हर तरह के बॉक्सेस के लिए फाइव परसेंट एरिया एक्स्ट्रा रिक्वायर्ड है कार्डबोर्ड के लिए, कार्डबोर्ड के लिए एक्स्ट्रा रिक्वायर्ड है। If the cost of cardboard is rupees four for hundred centimetre square, for thousand centimetre square, find the cost of cardboard required for supplying two fifty boxes of each kind. Question समझ में आया कि सर दो तरह के बॉक्सेस हैं, एक तो एक तो स्मॉलर वाला है, एक तो स्मॉलर है और एक है बिगर, ठीक है। या इसको नेक्स्ट पेज पे आ, दूसरे पेज पे करते हैं, यहाँ क्वेश्चन ही रहने देते हैं, इस पे पूरा सॉल्व नहीं हो पाएगा। तो इसको मैं काम करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ कि सर यहाँ पे दो तरह के स्वीट बॉक्सेस यहाँ पे बनाए जा रहे हैं, एक है स्मॉलर वन और एक है बिगर वन। स्मॉलर की डायमेंशंस आपको पता है, बिगर की डायमेंशंस भी आपको क्वेश्चन में दी हुई है। अब आपसे पूछ रहा है कि सर ऐसे टू फिफ्टी बॉक्सेस बनाने, ऐसे कितने बॉक्सेस बनाने हैं सर? ऐसे टू फिफ्टी बॉक्सेस बनाने, ऐसे भी कितने टू फिफ्टी बॉक्सेस बनाने। तो आपसे पूछ बोल रहा है देखो क्वेश्चन में कि मुझे तो कॉस्ट बताओ, आप कॉस्ट कैलकुलेट करके बताओ कार्डबोर्ड की कि कितने कार्डबोर्ड की रिक्वायरमेंट होगी, उसकी जो कार्डबोर्ड है उसकी कॉस्ट आप बताओ, जबकि मुझे कॉस्ट दी हुई है, रेट क्या दी हुई है, वन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट है rupees four, rupees four given है ये आपको रेट। तो अगर ये रेट है, अगर ये रेट है तो मैं अगर टोटल एरिया निकाल दूं टू फिफ्टी बॉक्सेस का for of each kind, total area अगर मैं कैलकुलेट कर दूं तो उसे इस रेट से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो क्या मेरे पास कॉस्ट आ जाएगी। तो सबसे पहले तो मैंने ये सोचा कि सर यहां से ये हटाते हैं हम जरा इसे, ठीक है, हम यहां पे लिखते हैं सर, देखो पहले क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट क्या होगी sir, rupees four per thousand metre square, कि सर थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि सर कह रहा है थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट है रुपीज फोर, तो वन सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया की कॉस्ट क्या होगी sir, four upon thousand, four upon thousand. तो मैं यहां पे लिखूं sir four upon thousand into total area, total area, total area या total area of cardboard, total area of cardboard. अब total area of cardboard, cardboard से तो सर दोनों टाइप के twenty five, two fifty, two fifty boxes बने हैं कि सर आपने कहा कि स्मॉलर वाले भी टू फिफ्टी बॉक्सेस बना रहे हो, बिगर वाले भी टू फिफ्टी बॉक्सेस बना रहे हो, और इनके बॉक्सेस के अलावा कि सर इसको बनाने में भी हर एक बॉक्स में क्या बोल रहा है कि सर क्वेश्चन में क्या बोला है, फाइव परसेंट एक्स्ट्रा और चाहिए sir cardboard, five percent extra चाहिए। तो सबसे पहले मैं क्या करूं, ऐसे टू फिफ्टी बॉक्सेस का एरिया निकालूं, ऐसे टू फिफ्टी बॉक्सेस का एरिया निकालूं, सबको ऐड कर दूं इसका, और फिर उनका फाइव परसेंट एक्स्ट्रा और इसमें ऐड कर दूं, तो मुझे पता लग जाएगा टोटल कितना कार्डबोर्ड यूज हो रहा है। कि सर ऐसे टू फिफ्टी बॉक्सेस को बनाने में कितने कार्डबोर्ड यूज हुए निकाल लें, कि सर एक बॉक्स का एरिया निकालोगे उसको मल्टीप्लाई बाय टू फिफ्टी करोगे तो टोटल आ जाएगा।
ऐसे बॉक्स का एक बॉक्स का एरिया निकालोगे, मल्टीप्लाई बाय टू फिफ्टी करोगे, ऐसे टू फिफ्टी बिगर बॉक्सेस का एरिया भी आपके पास आ जाएगा। फिर आपने दोनों को ऐड कर दिया। अब हर एक बॉक्स को बनाने में आपको फाइव परसेंट एक्स्ट्रा इंक्लूड करना पड़ रहा है, तो आपने इसके इसका फाइव परसेंट इसमें ऐड कर दिया, इसका फाइव परसेंट इसमें भी ऐड कर दिया, इसका जो टोटल एरिया आया था उसका भी ऐड कर दिया। तो अब आपको पता लग गया टोटल कितना कार्डबोर्ड यूज हो रहा है। उनको दोनों को ऐड कर दिया तो टोटल कार्डबोर्ड का एरिया आ गया। अगर टोटल कार्डबोर्ड का एरिया आ जाएगा उसको यहां पे पुट कर देंगे, टोटल कॉस्ट आ जाएगी। बात क्लियर हुई, क्वेश्चन का सिनेरियो क्लियर हुआ। चलिए तो अब यहां पे कर देते हैं कि देखो क्वेश्चन में आपको, तो क्वेश्चन में आपको यहां पे बिगर वाले पार्ट का डायमेंशंस गिवन है, स्मॉलर वाले पार्ट की भी डायमेंशंस फिफ्टीन, ट्वेल्व और फाइव गिवन है, fifteen, twelve and five given है। तो स्मॉलर वाले पार्ट का अगर मैं लिखूं कि sir total surface area of one box कितना हो जाएगा कि सर टू ब्रैकेट में एल इंटू बी। अब दोनों में एरिया का फॉर्मूला तो सेम ही है सर, क्या आप बार बार दोनों में फॉर्मूला लिखोगे? यहां पे लिख देता हूं सर, दोनों क्यूबिकल हैं, क्यूबॉइडल हैं, तो two L into B plus B into H plus H into L, ये फॉर्मूला है सर। अब इसमें स्मॉलर वाला है तो इसकी डायमेंशंस पुट कर दो, फिफ्टीन, ट्वेल्व और five, two twelve into five plus five into fifteen, ठीक है, ये आपने लिखा। सॉल्व कर देते हैं सर इसको। फिफ्टीन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करोगे, फिफ्टीन वन फिफ्टी होता है टेन जा, और उसमें थर्टी और ऐड कर दो तो वन एटी ये आ जाएगा, प्लस ये हो गया सिक्सटी और ये हो गया सेवेंटी फाइव, करेक्ट। इसको ऐड करें तो टू ब्रैकेट के अंदर फाइव यूनिट प्लेस पे सेवन और सिक्स थर्टीन, थर्टीन और एट ट्वेंटी वन का वन कैरी टू, टू और one three, three hundred and fifteen, जिसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा six thirty, six thirty unit लिखोगे सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये एक स्मॉलर बॉक्स का एरिया आया। तो total surface area of two fifty, total surface area of two fifty box, ऐसे टू फिफ्टी बॉक्सेस का एरिया क्या आ जाएगा सर, टू फिफ्टी से इसको मल्टीप्लाई कर दो into six three zero, multiply करें तो कितना आएगा सर? देखो दो जीरोस तो हैं पहले से पीछे, ट्वेंटी फाइव की टेबल तो सबको याद होती है, twenty five three seventy five का फाइव कैरी सेवन, ट्वेंटी फाइव को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे वन फिफ्टी, वन फिफ्टी में सेवन ऐड करेंगे तो one fifty seven, one fifty seven unit लिख दोगे सेंटीमीटर स्क्वायर। ये इसका हुआ। अब इसी तरह से अगर मैं बिगर वाले पार्ट के लिए भी कैलकुलेट करूं कि सर इसका पहले total surface area of one box फॉर्मूला ये लिखा हुआ, डायमेंशंस आपको क्वेश्चन में दी हुई है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी और फाइव, तो two twenty five into twenty, twenty into twenty into five plus five into twenty five, correct. Values put करें यहाँ पे तो देखो सर टू ब्रैकेट में ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा फाइव हंड्रेड प्लस ये हो गया हंड्रेड प्लस ये हो गया वन ट्वेंटी फाइव, बोलो कितना, फाइव और सिक्स और ये seven, seven twenty five, two into seven twenty five, seven twenty five को टू से मल्टीप्लाई कर दो, फाइव टू ज़ा टेन का जीरो, कैरी वन, फोर और वन फाइव, ये फोर्टीन। यूनिट लिख दोगे सर क्या, सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ऐसे कितने बॉक्सेस हैं सर, टू फिफ्टी बॉक्सेस है, तो इन टू फिफ्टी बॉक्सेस का total surface area, total surface area of two fifty box, क्योंकि टोटल surface area पे ही तो कार्डबोर्ड यूज हो रहा है ना, इसीलिए तो two fifty into one four five zero calculate करो सर, दो जीरोस तो पीछे लगा दिया, ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव का five carry twelve, twenty five four ज़ा हंड्रेड, हंड्रेड में ट्वेल्व ऐड करेंगे तो हंड्रेड एंड ट्वेल्व का two carry eleven, twenty five one ज़ा ट्वेंटी फाइव और इलेवन अगर ऐड करें तो ये आएगा thirty six, three six two five zero, unit लिख दोगे सेंटीमीटर स्क्वायर। करेक्ट है, इतना करेक्ट है, इतना सभी बच्चों को क्लियर हुआ कि इस क्वेश्चन के अंदर हमने इतना तो सर इजीली कैलकुलेट कर दिया। अब अगर इन दोनों को इन दोनों को अगर मैं ऐड कर दूं, अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं तो मुझे पता लग जाएगा टोटल surface area, कि टोटल surface area कितना है। तो total surface area of smaller plus bigger add करो जरा, देखो इधर भी दो जीरो उधर भी दो जीरो, यूनिट प्लेस पे तो दो जीरो, फाइव और five zero carry one, seven और वन एट, एट और टू टेन का जीरो, ठीक है, जीरो कैरी वन, सही करें ना, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, दो जीरो दो जीरो, फाइव और ten zero, nine zero carry one, six और सिक्स ट्वेल्व का two carry one, five two four times zero ये आ रहा है, five two four times zero, five two four times zero, बिल्कुल ये आ रहा है। अब आपसे क्या बोला गया कि सर अब एक्स्ट्रा जो यूज हो रहा है वो कितना है sir, five percent, five percent of each, हर एक बॉक्स का फाइव परसेंट। तो अगर मैं five percent of each box calculate करूं, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कार्डबोर्ड, Area of extra cardboard which is five percent of total area, यानी कि five two zero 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 zero, correct है। कैलकुलेट करो, ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा सर, दो जीरो तो पीछे, फाइव टू ज़ा टेन का जीरो कैरी वन, ये हो गया ट्वेंटी सिक्स, यूनिट लिख दोगे सेंटीमीटर स्क्वायर। इतना एरिया सर एक्स्ट्रा, इतना एरिया एक्स्ट्रा कार्डबोर्ड इतना यूज हो रहा है, तो टोटल कितना हुआ सर, टोटल कितना हुआ कि सर पहले तो पाँच सौ बॉक्सेस मतलब दो सौ पचास स्मॉलर प्लस दो सौ पचास बिगर बॉक्सेस बनाए, उनका टोटल कार्डबोर्ड का एरिया है ये। उसके अलावा हर एक कार्डबोर्ड में उसके एक्स्ट्रा बाउंड्रीज के अंदर ये एक्स्ट्रा कार्डबोर्ड यूज हो रहा था फाइव परसेंट, क्वेश्चन में खुद गिवन था ना, five percent of total surface area is required extra, extra required है, तो सर ये हमने निकाला। अब इनको भी अगर ऐड कर दें इसके अंदर तो हमें को पता लग जाएगा टोटल एरिया कितना है sir. Total cardboard, total area of cardboard कितना हो जाएगा सर, इनको ऐड करें सर, पीछे चार जीरो तीन जीरो, पहले तो तीन जीरो लगा दो, फिर ये सिक्स टू और टू फोर और ये five, five four six triple zero centimetre square, correct है, five four six triple zero centimetre square. अब आपने पहले से ही फॉर्मूला तो पहले से ही तैयार कर रखा है सर, ये टोटल एरिया ऑफ कार्डबोर्ड हमने निकाल लिया, तो यहाँ पे पुट कर देते हैं सर। देखो फोर अपॉन थाउजेंड इंटू, यहाँ पे अभी आपने इसमें कैलकुलेट किया था five four six triple zero, five four six triple zero, ये तीन जीरो से ये तीन जीरो गए तो कॉस्ट आ जाएगी सर। फोर से इसको मल्टीप्लाई करें, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर का फोर, ट्वेंटी फोर का four carry two, four four ज़ा एट और टू टेन कैरी वन ट्वेंटी और ये one twenty one rupees, two one zero four, two one two one five twenty four का फोर, अरे एक second, just a moment, multiply सही से करो। देखो फोर सिक्स ट्वेंटी फोर का four carry carry two, four four ज़ा सिक्सटीन और सिक्सटीन और टू एटीन का एट कैरी वन ट्वेंटी और ये one twenty one, two one eight four, इतनी होगी सर टोटल कॉस्ट। ये होगा इसका फाइनल आंसर। क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी जरूर था लेकिन इजीली आप क्वेश्चन को समझ के कर सकते हो। चलिए तो बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन आपने पूरा अच्छे से सॉल्व कर दिया, दोनों इसके अलग अलग तरह से हमने इसको सॉल्व करके देख लिया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन में क्या कहता है, Praveen wanted to make a temporary shelter for the car, for her car, कि सर वो कार के लिए टेम्परेरी शेल्टर बना रहा है, by making a box like structure with tarpaulin that covers all the four sides. ध्यान रखो सर फोर साइड्स को कवर करता है, and the top of the car, और साथ में टॉप ऑफ the car इसको भी कवर करता है, with the front faces as a flap which can be rolled up, assuming that the stitch margins are very small and therefore negligible, how much tarpaulin would be required to make the shelter of height this, base dimension this. बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपको क्या डायमेंशंस गिवन है। डायमेंशंस देखो, ये हाइट है, बेस डायमेंशन यानी कि एक लेंथ और एक ब्रेड्थ। बेस में क्या होता है, लेंथ और ब्रेड्थ होते हैं, तो लेंथ और ये ब्रेड्थ ये आपको गिवन है, तो लेंथ ब्रेड्थ हाइट तीनों चीजें आपको अगर दी हुई है तो आप मुझे ये बताओ कि कैसा शेप है। सर क्यूबॉइड का शेप है। अब क्यूबॉइड का एरिया हम कैसे निकालते हैं सर? क्यूबॉइड में अगर आपसे पूछ रहा है कि सर यहाँ पे टारपोलिन यूज हुआ है, कि ये सर मटेरियल यूज हुआ है टारपोलिन, टारपोलिन ये जो मटेरियल है ये यूज किया गया है इस बॉक्स को बनाने में, तो बॉक्स में कहां कहां सर उसके फोर वॉल्स और टॉप, इनका एरिया, तो एरिया ऑफ टारपोलिन आप क्या लिखोगे, area of is equal to area of side wall plus area of ceiling, कि सर टॉप जो बना है। अब साइड वॉल्स यानी कि sir curve surface area of cuboid plus area of ceiling यानी कि sir L into B, curve surface area two L plus B into H plus L into B. Formula तैयार। अब वैल्यूज पुट कर दो, आपको पता है सर लेंथ कितनी है फोर, ब्रेड्थ कितनी है सर ब्रेड्थ है थ्री, हाइट कितनी है sir two point five. Solve करो, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव प्लस ट्वेल्व ऐड करोगे फोर्टी सेवन, यूनिट लिख दोगे मीटर स्क्वायर। तो ये इसका क्या हो गया, एरिया हमने कैलकुलेट कर दिया। तो ये बहुत ही सिंपल सा, इससे बड़े बड़े क्वेश्चंस अभी तक हम कर चुके थे, तो ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आपको दिया गया था, हमने इजीली इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर दिया। तो I hope बच्चों आज के सेशन में जो आपने क्यूब और क्यूबॉइड का टोटल surface area कैलकुलेट करना सीखा है आपको अच्छे से। तो I hope बच्चों आज के सेशन में जो आपने क्यूब और क्यूबॉइड का total surface area and curve surface area calculate करना सीखा है, इस पे बेस्ड क्वेश्चंस करें, आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। Thank you for joining with us, thank you so much guys.